Movies climax presenting Run Sweetheart Run. ये मूवी एक American supernatural horror movie है। मूवी की शुरुआत में हमें एक लड़की का मिसिंग पोस्टर दिखाया जाता है। फिर सीन शिफ्ट होता है जहां हम देखते हैं इस मूवी की मेन कैरेक्टर शेरी को, जो कि मैनेजमेंट को कंप्लेन कर रही थी क्योंकि उसकी दो कलीग ने उस पर गंदा कमेंट पास किया था। फिर हम देखते हैं शेरी जूडी की वो फोन में हैप्पी एनिवर्सरी बोलती है। जूडी शेरी की बॉस जेम्स की वाइफ है। फिर शेरी बस में चढ़ जाती है, तभी उसे जेम्स का कॉल आता है। जेम्स शेरी को बोलता है कि उसने एक क्लाइंट के साथ मीटिंग फिक्स कर लिया है और उसका एनिवर्सरी पार्टी भी है, इसलिए जेम्स शेरी को मीटिंग में जाने बोलता है। तभी बस में एक लड़का शेरी के साथ बदतमीजी करने की कोशिश करता है, पर वो वहां से निकल जाती है और जेम्स की बात पर राजी भी हो जाती है, यानी कि अब वो क्लाइंट से मिलने जाएंगी। फिर सीन शिफ्ट होता है शेरी के घर में, जहां शेरी नहा रही थी और तभी उसे पता चलता है कि उसकी पीरियड स्टार्ट हो गया है। उसके पास एक ही टैम्पन था जो कि उसकी बेटी फेंक देती है। फिर हम देखते हैं शेरी अपनी बेटी से खेल रही थी, तभी वहां पर बेबी सीटर आ जाती है जो कि शेरी की दोस्त भी है। वो बताती है कि तुम्हें अच्छा ड्रेस पहन के जाना चाहिए, क्या पता तुम्हारी मीटिंग डेट में बदल जाए। फिर शेरी क्लाइंट से मिलने जाती है जिसका नाम है ईथन। शेरी ईथन का महल जैसा घर देख के खुश हो जाती है और ईथन भी उसे भर भर के मक्खन लगाता है, यानी कि बहुत तारीफ करता है। फिर वो दोनों ड्रिंक पीते हैं और टेलीस्कोप से तारे भी देखते हैं। शेरी धीरे धीरे ईथन पर इम्प्रेस हो रही थी। फिर ईथन शेरी को डेट पर लेके जाता है। वहाँ एक कुत्ता ईथन पर भौंक देता है, जिससे ईथन डर जाता है और बताता है कि वो कुत्ते से बहुत डरता है। फिर शेरी ईथन को अपनी बेटी के बारे में बता देती है और बेटी की फोटो भी दिखाती है। फिर वो दोनों घर वापस आ जाते हैं। शेरी ने घर वापस जाने के लिए कैब भी बुलवा लिया था, पर ईथन उसे आज रात उसके साथ ही रुकने बोलता है। पहले तो शेरी बहुत मना करती है, पर बाद में मान जाती है, जिसमें ईथन बोलता है तुम्हें जितने बजे घर जाना है बोल दो, मैं अलार्म लगा देता हूँ, मैं खुद घर छोड़ के आऊंगा। जिसमें शेरी साढ़े छह बजे का टाइम बताती है, पर अलार्म देते वक्त हम देखते हैं ईथन ने एक और अलार्म लगा रखा है पाँच पच्चीस का। शेरी की पूछने पर वो उसे मिस्टेक बता के टाल देता है। फिर वो दोनों घर के अंदर जाते हैं और फिर अंदर से शेरी की चीखने की आवाज आती है और कुछ देर में शेरी पूरी तरह से बदल के भाग के बाहर आती है और उसे देख के ऐसा लग रहा था जैसे ईथन ने उसे बहुत मारा होगा, टॉर्चर किया होगा, पर क्यों हमें ये आगे पता चलेगा। फिर शेरी भागते भागते रोड पे आ जाती है और सबसे मदद मांगने लगती है, पर कोई मदद नहीं करता। फिर शेरी एक लड़की को पुलिस को कॉल लगाने बोलती है। पुलिस वहां आ जाता है पर उसे ही अरेस्ट कर लेता है क्योंकि उसने शराब पी रखी थी। शेरी की बहुत बताने पर भी वो कुछ नहीं सुनते हैं और उसे जेल में डाल देते हैं। जेल में एक और लड़की कैद थी। शेरी की पीरियड की वजह से उसे परेशानी हो रही थी, इसलिए शेरी ने उस लड़की से टैम्पन मांगा, पर वो लड़की देती नहीं है और उल्टा सवाल पूछने लगती है। फिर शेरी की बातों से उस लड़की को भी इथन के बारे में पता चल जाती है, क्योंकि ऐसा सेम केस उसकी एक फ्रेंड के साथ हुआ था और अगले दिन उन्हें उसकी लाश मिली थी। वो शेरी को बोलती है, तुम फर्स्ट लेडी के पास जाओ वरना तुम्हारा बचना नामुमकिन है। इधर हमें पता चल जाता है कि ईथन ने पुलिस को भी अपने साथ मिला लिया था और फिर वो जेल के अंदर आ गया और शेरी को बहुत डराता है और बोलता है, मैं आज तुम्हारे साथ गेम खेलूंगा, अगर तुम आज रात मुझसे बच गई तो मैं तुम्हें छोड़ दूंगा, तुम जितना भाग सकती हो उतना भागो। ये बोल के इथन शेरी को बेल दे के वहाँ से चला गया। क्या इथन साइको है या फिर कोई सीरियल किलर, हमें जानने के लिए वेट करना पड़ेगा। फिर शेरी को जेल से निकाल दिया जाता है। बाहर शेरी को ऐसा लग रहा था जैसे कोई उसका पीछा कर रहा हो और यहाँ उसे बहुत सारी लड़कियों की मिसिंग पोस्टर भी दिखती है जिनको शायद ईथन ने ही गायब किया हो। फिर वो जल्दी से एक टैक्सी में बैठ जाती है और बोलती है, मेरे पास अभी पैसा नहीं है पर मैं बाद में लौटा दूंगी। वो ड्राइवर मान जाता है और बोलता है, मैंने तुमसे पहले भी बहुत लड़कियों को ऐसे जान बचाते हुए भागते हुए देखा है। फिर शेरी अपनी बॉस की घर जाती है। शेरी का बॉस जेम्स शेरी को देख के बहुत हैरान हो जाता है और पूछता है, क्या हुआ तुम्हें। शेरी सब कुछ बता देती है और नहाने जाती है। फिर शेरी चुपके से जेम्स की लैपटॉप चेक करती है और देखती है इथन और शेरी का अपॉइंटमेंट पहले से ही फिक्स था, यानी कि जेम्स ने झूठ बोला था। फिर वो इथन का नाम सर्च करती है तो उसे बहुत सारी लड़कियों का नाम मिलता है जो शायद अभी मिसिंग है। फिर वहाँ पर जेम्स की वाइफ आके शेरी को बताती है, तुम अपना खून कहीं गिरने मत देना, क्योंकि ईथन खून को सूंघते हुए ही उसके पास आता है, यानी वो सूंघ के ही शेरी को बार बार ढूंढ लेता है। फिर जेम्स आके शेरी को उनके घर में ही रुकने बोलता है, पर जेम्स की पत्नी शेरी को इशारा करती है ना रुकने की और शेरी वहाँ से भागने लगती है। जेम्स पीछा करता है पर वो एक बस में चढ़ जाती है। फिर जेम्स किसी को कॉल लगाता है, शायद इथन को। शेरी बस ड्राइवर की फोन से अपनी एक्स बॉयफ्रेंड ट्रे को कॉल लगाती है और उसे आने को कहती है। फिर वो एक शॉप में चली जाती है टैम्पोन लेने के लिए। फिर बाथरूम में जब वो टैम्पोन अप्लाई कर रही थी तभी उसकी खून की कुछ बूंद नीचे फर्श पर गिर जाती है, जिसकी वजह से बाहर दरवाजा जोर जोर से खटकने लगती है। वो बाहर आती है तो देखती है ईथन बाहर खड़ा है। फिर वो शेरी को बुरी तरह मारने लगती है। तभी शॉपकीपर वहां आ जाता है बंदूक लेके, बट ईथन उसे डरा के भगा देता है और मौका उठा के शेरी ईथन को पत्थर मार के वहां से भाग जाती है। इधर रास्ते में उसे ट्रे मिल जाता है। शेरी घबराई हुई थी और बार बार बाहर की तरफ देख रही थी। ट्रे उसे पूछता है क्या हुआ, पर वो बताती नहीं है। यहाँ हमें पता चलता है कि ट्रे बहुत ही रंगीला मिजाज का है और उसका चक्कर शेरी की बेस्ट फ्रेंड के साथ ही चल रहा था, इसीलिए उनका ब्रेकअप हो गया है। ट्रे शेरी को अपनी घर लेके आता है जहाँ शेरी की बेस्ट फ्रेंड भी मौजूद थी। पहले तो वो बहुत चिल्ला रही थी, बट बाद में शेरी की हालत देख के शांत हो गई। यहाँ बहुत सारे दोस्त एक साथ मूवी देख रहे थे। एक लड़का था नैलोन। नैलोन फ्यूचर देखता है कार्ड की मदद से। फिर शेरी उसे अपना फ्यूचर देखने बोलती है। फिर नैलोन तीन कार्ड निकालता है, जिसमें से दो कार्ड तो मौत का कार्ड था पर एक हिम्मत का, जिसका मतलब अगर शेरी चाहे तो मौत को हरा सकती है। फिर घर का बेल बज जाता है, यानी ईथन वहाँ भी पहुँच चुका था। सारे दोस्त गन लेके रेडी हो जाते हैं, पर कुछ ही मिनटों में ईथन सबको मार देता है। शेरी बाहर आती है तो ईथन उसके साथ डांस करने लगता है और शेरी को लेके जाने लगता है। बाहर ट्रे था, शेरी उसे वार्न कर रही थी कि कुछ मत बोलो, पर ट्रे जैसे ही बोलने जा रहा था ईथन ने उसका गला ही काट दिया दांतों से। मौका देख के शेरी फिर से वहाँ से भागती है और एक ब्रिज के ऊपर चली जाती है, पर ईथन उसी ब्रिज की दूसरे रास्ते पर खड़ा था। तभी अचानक से एक कार आके ईथन को टक्कर मार देता है। फिर शेरी को अचानक से जूडी की बात याद आती है कि ईथन खून को सूंघ सकता है, इसलिए शेरी अपना टैम्पोन निकाल के नीचे चल रही एक कार के ऊपर फेंक देती है और खुद ब्रिज के साइड पर छुप जाती है। उसे सूंघ के ईथन ऐसे खड़ा होता है जैसे उसे कुछ हुआ ही नहीं है और वो उस कार के पीछे चला जाता है। फिर शेरी भागते हुए चर्च में जाती है और फादर से क्रॉस और होली वाटर मांगती है, इस भरोसे की शायद कुछ हो जाए। पर फिर उसकी नजर फादर की जख्मी बॉडी पर पड़ती है, यानी कि अब तक वो जिससे बात कर रही थी वो ईथन था और उसी ने फादर को जख्मी किया है। यहाँ शेरी बोलती है कि तुम असली नहीं हो सकते हो। फिर ईथन उसे अपना असली रूप दिखाता है, जिससे शेरी बहुत डर जाती है और माफी मांगने लग जाती है, पर हमें उसका डिमोनिक रूप नहीं दिखाया जाता है। फिर तभी अचानक से जख्मी फादर बड़ा सा क्रॉस लेके ईथन की गले में घुसा देता है और शेरी को भागने बोलता है। शेरी खुफिया रास्ते की मदद से अंडरग्राउंड पार्टी में पहुंच जाती है। वहां जाके शेरी अपने आप को ब्लीच से साफ करती है और सर पे कपड़ा बांध लेती है ताकि खून ना निकल पाए। फिर वो किसी और का कपड़ा पहन लेती है और एक लड़की की फोन चुरा के फर्स्ट लेडी को कॉल लगाती है। नंबर उसे मिसिंग लड़की की पोस्टर से मिली थी। फिर वहां पर कुछ लड़के शेरी को परेशान करने लगता है, पर कुछ लड़कियों की ग्रुप आके उसे बचा लेते हैं और अपने साथ कार में लेके जाते हैं। शेरी को उनके साथ पार्टी में जाने बोलती है, जहां पाँच पच्चीस को सनराइज होता है। तभी शेरी को रियलाइज होता है कि उसने ईथन के फोन में भी पाँच पच्चीस का अलार्म देखा था। इसका मतलब भी हमें आगे जाके पता चलेगा। फिर तभी शेरी की सर से खून निकलने लगता है। तभी उनकी गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाता है और सारी लड़की मारी जाती है सिवाय शेरी की। यह एक्सीडेंट ईथन ने ही करवाया था। ईथन वहां आ जाता है और शेरी को मारने की कोशिश करता है, पर वहां पर एक कुत्ता आ जाता है और क्योंकि हमें पहले से ही पता है ईथन कुत्तों से डरता है, इसलिए वो वहां से गायब हो जाता है। फिर शेरी फर्स्ट लेडी के पास जाती है। शेरी को वहां पर एक डीना नाम की लड़की मिलती है जिसका जिसको फर्स्ट लेडी कहा जाता है। यहाँ डीना शेरी को बताती है कि असल में ईथन एक एंजल है और उसका काम था भटके हुए लोगों को राह दिखाना और मानव जाति का रक्षा करना। पर ईथन ने फैसला किया कि बस मर्द मर्द ही दुनिया पर राज करेगा, इसलिए वो धीरे धीरे सारी लड़कियों को अपना शिकार बना रहा है और उसे रोकने के लिए फर्स्ट लेडी को भेजा गया है। फर्स्ट लेडी यहाँ पर रूम को रेड लाइट के जरिए सेफ रखती है और बहुत कुछ सेफ्टी है जिससे ईथन यहाँ नहीं आ सकता। वो बताती है जो भी लड़की उनको जिंदा मिलती है वो उनका खून लेके किसी लिक्विड में मिक्स करके ड्रेन में बहा देती है ताकि ईथन को उस खून की खुशबू हर जगह से मिले और वो उस लड़की को ढूंढ ना पाए। शेरी भी अपना खून देती है। फिर फर्स्ट लेडी बोलती है वो उसे चारे की तरह इस्तेमाल करेगी और ईथन को खत्म करेगी, जिसमें शेरी मना कर देती है क्योंकि उसकी छोटी सी बच्ची है। पर फर्स्ट लेडी उसे कहती है तुम्हें क्या लगता है वो तुम्हें छोड़ देगा? वो तुम्हारा पीछा जहन्नुम तक करेगा और तुम्हें मार के वो सीधा तुम्हारी बेटी के पास जाएगा, जिसमें शेरी फिर मान जाती है। शेरी को सारी लड़कियां साफ करती है और वो कपड़ा पहन के गार्डन जैसी एक जगह पर पहुंच जाती है जहां पर ईथन को मारने का खास घर बनाया हुआ था। यहाँ आके शेरी अपना घाव को कुरेदती है और खून निकालती है और ईथन को बुलाती है। यहाँ तक कि वो अपना पीरियड्स का खून भी फर्श पर गिराती है और उसे सूंघ के ईथन वहाँ पर आ जाता है और शेरी पर हमला कर देता है और शेरी को दोनों हाथों पर कांटा लगा के लटका देता है। शेरी को कोई रास्ता नहीं दिखता इसलिए वो हार मान लेती है। ये सुन के ईथन उसे नीचे उतारता है मारने के लिए और मौका देख के शेरी पैर से एक पत्थर को खींचती है। तभी ईथन का अलार्म बज जाता है और उसे रियलाइज होता है कि सनराइज हो गया है। तभी शेरी पत्थर लेके कांच पे मारती है जिससे सनलाइट आके सीधा ईथन की मुंह पे पड़ती है और वो दर्द से चिल्लाने लगता है। तभी बाहर खड़ी बाकी औरतें खिड़की को तोड़ के तोड़ देती है और सारी सूरज की किरण ईथन पर पड़ती है और वो दर्द से तड़पने लग जाता है और भीगी बिल्ली की तरह भागने लगता है। फिर शेरी उसे कहती है सूरज की किरण के सामने तुम्हारी कोई औकात नहीं है तो तुम्हारी ताकत किस काम की, अब तुम्हारी औरतों का शिकार करने का दिन खत्म हुआ। फिर फर्स्ट लेडी गैस लाइट से ईथन को जिंदा जला देती है। फिर शेरी अपनी घर जाती है और अपनी बेटी को देख के बहुत खुश हो जाती है। इसी के साथ ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक जरूर करना, इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगी आगे और वीडियो बनाने की। Thanks for watching.